सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है और आप सभी का सवागत है हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज हम आपको ऐसे कोशन दिखाने वाले हैं जो सन 2008 से लेकर जूम 2019 तक आए हैं और काफी बार तो ऐसा होता है दोस्तों इन कोशन में बिल्कुल डिट्टो कोपी स्टेटमेंट होते हैं और उनके जो ऑप्शन होते हैं तो ऐसे कोशन का नाम आले बहुत ज्यादा जरूरी होता है दोस्तों और मैं बार बार आपको कहता हूं कि UGC NET के अंदर हमेशा कोशन रिपीट होते हैं अगर उन कोशन को हम अच्छे से देख लेते हैं तो बिल्कुल असानी से हम एक्जाम कर सकते हैं और अपना NET PLUS में ज्यारह बिल्कुल असानी से हो सकता है तो दोस्तों ये वीडियो अप पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों हमने NTA UGC NET दिसंबर 2019 एक लिए एक पेड वर्टसप ग्रूप बनाया है इस ग्रूप में हम आपको दोस्तों सिस्टमेटिक ढंग से स्टड़ी करवाएंगे इस ग्रूप में आपको हर रोस दो वीडियो मिलेगी सुभह की जो वीडियो होगी और स्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको मोश्ट इंपोर्टेंट कोशन के बारे में बताएंगे और उनका मौक टेस्ट भी लेंगे इस ग्रूप में आपको दोस्तों दस यूनिट के PDF स्टड़ी नोट्स दिये तो दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रूप को जोइन कीजिए और अपनी स्टड़ी अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तों सबसे पहले हम देखते कि ऐसे कौन से कोशन है जो बार-बार रिपीट हुए यह कि यह क्या कहरा इसे समझने की कोशिस किजिए कोई वस्तू है उसे हम 11% हानी पे 178 रुपे में बेचते है उसी वस्तू पर अगर हमें 11% का लाब चाहिए तो उसे कितने रुपे में बेचना होगा यहाँ पर बात कह रहा है अब यही कोशन देखते दोस्तों दोबारा कब आया है ये देखे दोस्तों ये हमारा 26 जूम 2019 मौर्निंग का पेपर है इसके अंदर ये कोशन देख सकते हैं 25 इसमें कहा है एक परसन इंशूर 10% लोस बाइ सेलिंग ए वोच फोर रेट अठारा सु रुपे यानि कि एक व्यक्ति है जो 10 परतिसत हानी पर किसी वस्तु को यान कमाने के लिए कितने रुपे में बेचना होगा यहाँ पर आप देख सकते कि दोनों के दोनों जो कोशन है ये कोशन और ये कोशन सेम है और इसी तरह का कोशन दोवारा फिर आया था जो 26 जून 2019 की जो सिफ्ट थी उसमें दोवारा फिर ये कोशन आया यहाँ पर आप देख सकते हैं तो दोस्तों अब बात करते कि ये तीनों के तीनों कोशन किस तरह से हम करेंगे ये देखे दोस्तों ये कोशन करने से पहले सबसे पहले हमें इनका फॉर्मूला पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है इन दो फॉर्मूले से हमारा ये कोशन निकलेगा अब देखे हान प्रतिस्त लाब कमाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा यानि कि यहां पर हमें विक्रे मुल्य पता करना तो इससे पहले हमें करे मुल्य पता होना चाहिए कि वो वस्तु कितने रुपे में उसने खरीदी है वो हमें पता होना चाहिए ठीक है तो इसका जो फॉर्मूला है वो यहां पर यह दिया हुआ है दोस्तो हानी होने पर करे मुले करे मुले वो होता है दोस्तो जिस कीमत पर हम कोई वस्तु खरीदते है और विकरे मुले वो होता है जिस कीमत पर हम कोई वस्तु बेचते है अब देखिए हानी होने पर करे मुल्य क्या होगा विक्रे मुल्य गुना में 100 बटे में 100 माइनस में हानी प्रतिसत अब इसके अंदर ये देखते कि ये जो पुरा का पुरा फोर्मूला है इसके अंदर कहां पे किस तरीके से बैठता है अब देखिए इसके इंदर विक्रे मुल्य क्या होगा 178 रुपए हो गया और हानी परतिसत क्या होगी हमारी 11 परतिसत होगी तो अब इसका हम क्रे मुल्य निकालते हानी होने पर क्रे मुल्य अब क्रे मुल्य को हम यहाँ पर के लिख देते हैं यहाँ पर क्रे मुल्य हमने के लिख दिया यह क्या होगा दोस्तों यह होगा हमरा विक्रे मुल्य गुणा में 100 बटे में 100 माइनस में जो हानी प्रतिस्ट है वो लिखे देते हैं हानी प्रतिस्ट कितना अपना यहां पर ग्यारा प्रतिस्ट है तो अब इसमें पूरा कब पूरा लिखते हैं इसमें विक्रे मुले कितना एक सो अठेतर गुना में सो बटे में सो माइनस में ग्यारा अब यह देखे एक सो अठेतर को जब 100 से multiply करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों हमारे पास ये आ जाएगा 138 और लाश में 20 लग जाएगी और फिर नीचे क्या होगा 100 में से जब हम 11 माइनस करेंगे तो क्या आएगा दोस्तों हमारे पास क्या है यह है हमारा क्रे मुल्य है दोस्तो जिस कीमत पे हमने चीज खरीदी है वो है अब आगे हमें क्या निकालना है अब 11 परतिसत LAB क्амाने के लिए किस कीमत पर बेचना होगा अब हमें इसका विक्रे मुल्य निकालना यानि की selling price हमें निकालना है और यह जो अभी हमने दोस्तों निकाला यह cost price है हमारी ठीक है अब देखिए यहाँ पर आप ध्यान में रख ले हमने जो cost price है वो कितनी निकाली है 200 रुपे निकाली है और 200 रुपे निकालने का जो formula यह है और यह formula मैंने आपको पीछे भी दिखाए था वहाँ से आप note कर सकते हैं अब हमने यहाँ पर cost price निकालनी यानि कि CP निकालनी अब हम selling price निकालेंगे SP निकालेंगे कैसे निकालेंगे अब देखिए इसका जो formula है दोस्तों इसका formula यह है लाब होने पर विक्रे मुले क्या होगा इसका जो formula है करे मुले इंटु में 1 पलस में लाब परतिसत बटे में 100 अब देखिए यह इसके अंदर हम रखके देखते हैं अब देखिए जो SP हमारा selling price हमें निकालना है selling price क्या होगा दोस्तों यह था हमारा cost price CP अब देखिए selling आपे मैं लिख भी देता हूँ ताकि आप confused ना हो यह हो गया विक्रे मुले है और यह हो गया हमारा करे मुले अब देखिए अब इंटु में 1% में जुलाब है हमारा profit है profit परतिसत बटे में 100 ठीक है यह हमारा formula है अब देखिए इसको हम किस तरह से करेंगे एक मिनट यह थोड़ा छोटा लिख लेता हूँ मैं यहाँ पर अब देखिए इसके अंदर हम पूरा का पूरा formula के अंदर put करते हैं अब देखिए जो विक्रे मुले वो निकालेंगे तो यहाँ पर करेंगे लिखेंगे करेंगे कितना निकाला था दोस्तो हमने 200 रुपे निकाला था इंटू में एक जमा में जो profit है profit कितना है 11 परतीसित है 11 बटे में यहाँ पर हमने लिख दिया 100 अब देखिए अब क्या करेंगे हम यहाँ पर मैं थोड़ा erase कर दिता हूँ ताकि अच्छे से समझ में आ जाए अब देखिए यहाँ पर हम लिख लेते है थोड़ी जगह कम है इसमें यहाँ पर यह आ गया हमारा 200 इंटू में अब 100 को इससे multiply करेंगे एक के साथ तो 100 रहेगा 100 जमा में 11 यानि कि यह हो जाएगा दोस्तों हमारे पास 111 बटे में 100 यह दोस्तों इस तरीके से जो जमा करते हैं यह हम सबी को आता है नॉर्मल चीज़ है साथ यह मेरे को बताने की जरूरत नहीं बिल्कुल बेसिक चीज़ है अब देखिए अब आगे क्या होगा दोस्तों अब यह होगा जैसे की 2-0 से 2-0 हमारी यह कट गई और जब 111 को 2 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो क्या जाए दोस्तों हमारे पास 222 हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा और 222 जो है दोस्तों हमारे उप्सन नमबर C में दिया हुआ है इसका आंसर तो इस तरह से आप बिल्कुल असाने से कोश्चन निकाल सकते हैं दोस्तों और मेरे को लग रहा है कि साइद आप थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं इसके अंदर बही पता नहीं कैसे करके क्या निकाल दिया आप सभी केवल और केवल एक चीज़ ध्यान देना यहाँ पर यह जो दो फॉर्मूले हैं आप इनको रट लेना याद कर आप इन दोनों को जरूर याद रखना क्योंकि इसी के बेस पे हमारा कोश्चन निकलेगा अब देखिए अब हम अगला कोश्चन करने की कोशिश करते हैं यह जो कोश्चन है हमारा 26 जून 2019 को आया था यह कोश्चन करने की कोशिश करते हैं अब देखिए इसके अंदर क्या कहा है कि एक जो है वो चैब वो 10% खानी पे 1800 रुपे में बेची जाती है तो 10% लाब कपाने के लिए उसे कितने रुपे में बेचा जाएगा तो सबसे पहले हमें क्या है दोस्तों इसका करे मुल्ले पता करना है यानि कि CP हमें पता करना है अब देखी इसका वही फॉर्मुला जो मैंने अभी आपको बताया था यानि कि करे मुल्ले किसके एकोल होगा दोस्तों इंगलिस में से हम CP कहेंगे ये क्या होगा हमारा जो विक्रे मुल्ले गुना में 100 बटे में 100 माइनस में जो हमारा लोस हुआ है वो ठीक है अब विक्रे मुल्ले हमारे पास यहां पे कितना है यहां पे अठारा सो रुपए गुना में सो हमने कर दिया बटे में क्या होगा सो माइनिस में लोस, लोस कितना था हमारा दस यानि कि दस जब सो में से माइनिस करेंगे तो यह क्या जाएगा अपने पास 90 हो जाएगा और जब हम अब देखे, जीरो से जिरो ही कट गया नो दुनी अठारा टू डवल जिरो दोस्सो यह आ गया और एक जिरो यह टोटल यहां पर क्या आ जाए या दोस्तों हमारे पास दो हजार रुपे आ जाएंगे अब देखी यहां पर दो हजार रुपे हमारा क्या है सेलिंग प्राइज है अब थोड़ा सा एक बार फिर से मापको समझा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो यह देखी करे मुल्ले हमें निकालना है यह देखी यह हमारा विक्रे मुल्ले है 10 परतिसत खानी पर किसी वस्तू को 18 रुपे में बेचा जाता है और जो चीज बेची जाते है वो क्या होता विक्रे मुल्ले होता है अब आगे देखी इसमें क्या का है अब 10 परतिसत लाव कमाने के लिए उसे किस कीमत पर बेचा जाएगा अब बेचने से पहले हमारे पास करे मुल्ले होना चाहिए और CP जो है इसका जो 2000 आजएगा अब देखी दो हजार हमारा क्या आया है यह हमारा विक्रे मुल्ले यानि की सेलिंग प्राइज आया है अब हम आगे इस कोशन को करने की कोशिस करते हैं अब देखिए अब हमें विक्रे मुल्ले निकालना है विक्रे यानि की विक्रे को V से डिनोट कर देते इसको इंगलिस में S P ठीक है अब देखी अब जो formula था हमारा वो था क्या था करेमुले यानि कि CP इंटो में 1% जमा में जो हमारा profit है वो P बटे में 100 यह हमने कर दिया ठीक है अब देखी इसके इंदरम पूरा का पूरा रखने की कोशिश करते हैं करेमुले कितना था दोस्तों हमारे पास 2000 उपर इंटो में 1 जमा में profit कितना है 10% है बटे में 100 अब देखी अब वही काम करेंगे जो पीछी किया था हमने यह 2000 का 2000 रखेंगे 100 को जब 1 से गुना करेंगे तो कितना आ जाए हमारे पास दोस्तों हमारे पास 2200 रुपए आ जाएगा और 2200 जो आंसर है दोस्तों यह हमारा option number 3 के अंदर दिया हुआ है तो दोस्तों यहां से आप बिल्कुल असानी से इस तरह से इस question को निकाल सकते हैं हमें मानता हूं थोड़ा अगला question देखते हैं अगला जो question है वो हमारा loss and profit से बिल्कुल अलग है यह है हमारा जो time and distance है उससे question है इस तरह के question भी हमारे आये हैं अब देखिए इसके अंदर इन्हों ने क्या कहा है two cyclists start from the same palace in opposite direction यानि कि दो cycle वाले हैं वो opposite direction के अंदर जा रहे हैं one goes toward north at 9 km per hour एक बंदा है वो north की तरफ जा रहा है 9 km per hour की speed से और जो दूसरा जो बंदा है other goes toward south 10 km per hour की speed से अब देखिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं बिलकुल असान भासा में देखिए ये एक point है हमारे पास यहां पे दो cycle वाले हैं अब एक क्या कर रहा है कि वो north की तरफ जा रहा है और जो दूसरा है वो south की तरफ जा रहा है दोनों के दोनों अलग opposite direction में जा रहे है अब एक बंदा है जो वो है 9 किलोमेटर पर हावर की स्पीड से जा रहा है और जो दूसरा है वो 10 किलोमेटर की स्पीड से जा रहा है अब आगे इसने काया कि what time will we take to be 47.5 किलोमेटर अपार्ट यानि कि दोनों एक दूसरे से 47 किलोमेटर दूर जाने में उनको कितना time लगे से होगा ये question लेकिन अगर इसे ध्यान से देखा जाए तो हम इसे बिलकुल असानी से कर शकते हैं ये देखे दोस्तों अब थोड़ी सी common sense लगानी है हमें कि ये जब चलेंगे तो दोनों एक साथ चलेंगे और जो time लगेगा दोनों में बराबर बराबर time लगेगा अब दे क्या हो गया 9 दुनी 18 गंटे हो गयए 10 दुनी 20 घंटे हो गया तो ये कितने हो गये दोस्तों ये 38 घंटे हमारे पास हो गए तो सबसे पहली बात हमारी क्या आप्स dollars होगा या फिर हमारा 4 एप्सन यानि की 4th एपसन होगा इन दोनों में से एक होना चाहिए अब हमें क्या करना है दोस्तों इसके अंदर हम ये दोनों के दोनों यूज करके देखेंगे एक बार तो ये यूज करके देखेंगे एक बार ये यूज करके देखेंगे अब देखिए इनको हम कैसे लागू करेंगे यह देखिए अब अब हम यह धाई घंटे यह धाई घंटे लेके चलते हैं धाई घंटे का मतलब कितना होता दोस्तों हम यहाँ पे लेते हैं 2.5 multiply by 9 कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा जब हम धाई को 9 से multiply करेंगे तो दोस्तों हमारे पास क्या आजाएगा साधे 22 किलोमेटर आजाएगा अब दूसरा जो 10 है इसको use करके देखते हैं 10 गुना में अब 12 से फिर इसमें धाई घंटे करेंगे तो क्या आजाएगा दोस्तों हमारे पास यह आजाएगा यह आजाएगा दोस्तों हमारे पास 25 अब इन दोनों को जब हम पलस करते तो यह आजाएगा दोस्तों हमारे पास 47 किलोमेटर आजाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप थोड़ा सा logic लगा के बिल्कुल असानी से question कर सकते हैं हाँ मैं थोड़ा सा मानता हूं कि difficult है लेकिन आप practice करेंगे तो यही question हमारे लिए बिल्कुल असान हो जाएगे अब हम दोस्तों अगला question देखते हैं अगला हाँ यह question देखें दोस्तों यह question भी अभी तक बहुत बार आ चुका है और यह question अब दोबारा आने start हो गए है पहले क्या था यह सन 2011 से पहले पहले काफी question आए है यह question बिल्कुल असान है दोस्तों इस तरह की question कैसे होते हैं यह जैसे हमने coding recording करवाई थी उसी से related question है और उस time हम करवाना भूल गए थे तो अब कर लेते हैं इसने काई कि bet bet को को कोई आदमी 23 लिखता है और cat को 24 लिखता है तो bowl को किस तरह से लिखा जाएगा अब देखी bet को 23 किस तरह किसे लिखते हैं अब देखे मैंने बता LEIGHए था b हैं वो कितने पर 2 है a है वो कितने पर 1 पर t कितने पर 20 पर अब इन तीनों को पलस कीजिए, यह कितना हो गया हमारे पास, 23 हो गया, इसी तरीकी से cat है, cat हम यहाँ पे लिखे लेते हैं, cat, अब देखिए cat, c कितने पे, 3 पे, a कितने पे, 1 पे, t कितने पे, 20 पे, और यह कितना हो गया दोस्तों, यह हो गया हमारे पास, 24, यानि कि 24 हो गय बोल कितने नंबर पे आएगा दोस्तों तो बोल के लिए आप यहां पे लिखे लिए बी ए डेबल एल तो बी कितने पे दो पे एक कितने पे एक पे एल कितने पे बारा पे और एल दुबारा कितने पे बारा पे अब इन सभी को पलस कीजिए पलस करने पे क्या होगा दोस्तों ये कोशन आप करके देखना बिलकुल असान है बिलकुल असान है ये करके देखना और इसके अलावा जैसे हाँ एक ये कोशन है दोस्तों ये कोशन भी पहले आया है काफी बार आये है इस तरह के कोशन ये कोशन भी हमारे लिए करना जुरूरी है अब देखी इसमें इसने क्य कहा है इन्हें certain code 786 को क्या लिखा जाता है study very hard 786 को क्या लिखा जाता है दोस्तो study very hard और 958 को क्या लिखा जाता है hard work page ये लिखा जाता है और 645 को क्या लिखा जाता है study and work इस तरीके से इनको लिखा जाता है तो आगे ये कह रहा है which of the flowing is the code very अब very के लिए क्या सब्द use होगा 8 होगा, 6 होगा, 7 होगा या cannot be determined इन में से क्या होगा अब देखिए इस तरह के question कैसे करेंगे बिलकुल असान बस थोड़ा सा ध्यान देने की आवा सकता है अब देखिए यहाँ पे 786 को study very hard लिखा जाता है और 958 को hard work page लिखा जाता है अब सबसे पहले इन दोनों के अंदर देखिए 786 और 958 के अंदर क्या चीज common है यहाँ पे आप 8 देखिए 8 इसमें भी है और इसमें भी है ठीक है और दूसरी चीज यह देखिए कि इन के अंदर study very hard यहाँ से यहाँ तक और hard work page इन दोनों के अंदर क्या common चीज है इन दोनों के अंदर आपको क्या लग रहा है अब देखिए इसके अंदर hard है और इसके अंदर भी hard है अब इसका मतलब क्या है दोस्तों जो hard है hard को हम क्या दे देंगे mark 8 दे देंगे 8 हम माल लेंगे अब हम आगे चलते हैं अब 645 को क्या लिखा जाता है रुके मैं erase कर लेता हूँ यहाँ पे रुके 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 हाँ अब देखी 645 को क्या लिखा जाता है study and work लिखा जाता है तो अब देखे study and work study की बात कहाँ पे चल रही है अब यहाँ यहीं पे चल रही थी और इसमें देखिए यहाँ पे study है और इसमें भी study है तो इन दोनों में 786 में और 645 में क्या comment है वो चीज देखिए अब देखिए यहाँ पे 6 है और इसमें भी 6 है तो 6 का मतलब क्या हो गया दोस्तो study हो गया ठीक है तो यहाँ पे हम क्या लिखे लेते हैं यह जो study है एक मिनट दोस्तों यह जो study है इसको हमने लिख लिया च्छे और जो hard है hard का आया था हमारा यहाँ पे art यहाँ पे हमने लिख लिया अब आगे हम क्या देखते हैं कि यह कह रहा है कि which of the following is the code very very जो code है उसका मतलब क्या होगा अब देखी very कहां पे कौन से sentence में हैं 786 वाले में study very hard अब देखी study का हमने 6 निकाल लिया hard का हमने 8 निकाल लिया तो हमारे पास क्या बच गया very बच गया only और यहाँ पे कौन सा अक्सर बच गया यहाँ पे हमारे पास बच गया only 7 बच गया क्योंकि 8 और 6 का हमने दोनों का code निकाल लिया है तो very का क्या हो जाए है दोस्तों हमारे पास 7 इसका अनसर हो जाएगा तो दोस्तों इस तरह से आप बिलकुल असानी से इस तरह की कोशन कर सकते हैं और मैं आपको बार बार कह रहा हूं कि अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रेसान है कोई कोशन समझ में ना है तो प्लीज आप हमें WhatsApp पे message कीजिए WhatsApp नंबर हमारा यह है यहाँ पे आपको message कीज हम आपके सभी सवालों का जवाब देने की पूरी-पूरी कोशिश करेंगे तो दोस्तों आज के लिए वस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो शी वीडियो को लाइक कीजिए share कीजिए comment कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्स सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दवाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सकें थैंक्यू दोस्तों